यहां पे हम सब जानते हैं कि बिजली के प्रोजेक्स बनाई जा रहे हैं मगर सच्चाई है कि बिजली के प्रोजेक्स का फाइदा आपको नहीं मिलता है कहा गया है कि प्रोजेक्स के पाच किलोमेटर रेडियस में आप लोगों को बिजली मिलेगी फ्री में बिजली मिलेगी बगर वो नहीं हो रहा है और बिजली के प्रोजेक्स का फाइदा आप लोगों को मिलना चाहिए स्टेट हुड मिलेगा शुनाओं में हम जीतेंगे तो यह काम हम आपके लिए करके देंगे आप देश के लोगों को बिजली दे रहे हों और आपके जेव में से बिजली का पैसा लिया जा रहा है चीना जा रहा है ज्यादा रेट देते हुआ यह अन्याय है इसको हम ठीक करेंगे कि भाई और बहनों पूरे देश में नरेंद्र मोदी जी ने बेरोज़गारी फिलाई है पता नहीं आपने अधानी जी का नाम सुना है सुना है हाँ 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 मोदी जी के मित्र है पार्लमंट में मुझे कहा आप देखिए पार्लमंट में मुझे कहा कि पार्लमंट में मैं अधानी और अंबानी का नाम नहीं ले सकता तो मैंने का ठीक है नाम नहीं ले सकता तो कुछ तो कहना पड़ेगा तो एवन एटू नाम दिया मैंने उनको हम दो हमारे दो नरेंद्र मोधी अमिच्छा अम्बानी अदानी इनकी सरकार चल रही है और अगर कोई छोटा काम करता है मजदूरी करता है छोटा बिजनस चलाता है होटेल चलाता है तूरिजम का बिजनस चलाता है तो उसके लिए नरेंद्र मोधी जी जी एस्टी लाते हैं नोट बंदी कराते हैं और बैंक के दर्वाजे बंद कर देते हैं और पूरी की पूरी सरकार इन दो अरब पतियों के लिए चलाई जा रही है यह मैं आपको कहता हूं कि अगर आप देखेंगे तो यह जो आपसे स्टेटूट चीना गया है इसका भी नक्ष उन्हीं दो अरब पतियों की मदद करने का है और जम्मो कश्मीर के जो लोग है जो वियापारी है जो इस प्रदेश को इस देश को रोजगार देते हैं चाहर वो टूरिजम की बात हो हैंडी करास की बात हो उन सब को यह गबा कर रखते हैं जो हालत देश में है उससे खराब हालत जम्हो कश्मीर में है देश से ज्यादा बेरोज़गारी यहां जम्हो कश्मीर में और यह उल्टी सीदी बात करते हैं कभी नरेंर मोधी समुद्र के नीचे चले जाते हैं कभी हावाई जहाज में उड़ते हैं कभी किसी नेता से गले लग जाते हैं मगर बेरोजगारी के बारे में इन्होंने कुछ नहीं किया है तो यहां हमारे एक युवा नेता हैं एक बात मान कर चलो यहां पर कॉंग्रेस पार्टी की अलायंस की सरकार आ रही है यह यह निश्चित है यह होने जा रहा है और हमारा पहला काम हमने नैशनल मैनेपेस्टों में कहा और मैं यहां भी कह रहा हूं जो भी सरकारी वेकंसीज हैं उनको हम भरेंगे और एज को हम 40 साल तक एक्स्टेंट कर देंगे जो डेली वेज का काम करते हैं उनको हम रेगिलराइज करेंगे पर्मनंट करेंगे और उनकी जो आमदनी है उसको हम बढ़ाएंगे मगर हमारा लक्ष होगा कि हम सब को लेकर एक साथ मिलकर जमू कश्मीर की सरकार चलाएं सब की रिस्पेक्ट हो सब को एक साथ लेकर हम चले और जैसे मैंने देश में वहां बाकी देश में कहा भारत जो यात्रा में हर स्टेट में कहा नफरत को मिटाना है जहां भी ये नफरत की दुकान खोलेंगे जहां भी ये नफरत फैलाएंगे वहां हम महबत की दुकान खोलेंगे आखरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं इतनी सुंदर जगा है चुनाव के बाद मुझे यहां आना पड़ेगा और ये ये जो आपने वकार जी वकार जी कर्रा साथ ये आपने जो मेरा 45 मिनट का प्रोग्राम यहां बनाया है यह आपने मुझे ठग लिया यहां पे कम से कम एक दिन दो दिन प्रोग्राम बनाती है मुझे ऐसी जगह देखने को नहीं मिलती है ऐसे प्यारे लोग कम से कम कम से कम यहां मुझे दो तीन दिन के लिए लाई है और यहां गुमाई है कि पांच मिनिट दस मिनिट जितना चाहते हो कोई प्रॉब्लम ने तो तो आपने देखा होगा पहले कहा कि नरेंद्र मोदी को बीजेपी को कोई हरा नहीं सकता नरेंद्र मोदी जी कहते हैं भाईया मेरी डायरेक्ट लाइन है भगवान से मैं डायरेक्ट बात करता हूँ और वो भी देश की मीडिया को बूल रहे है अगर कॉंग्रेस पार्टी का कोई आए मेरे पास जैसे कर्रा साब आए या वकार आए और कहें कि भाईया मैं डायरेक्ट ली भगवान से बात करता हूँ मैं उन्हें कहूंगा भाईया ऐसे करो आप ये बात बाहर मत गल्ती से बोल देना नुक्सान हो जाएगा लोग पता नहीं क्या कहेंगे मगर नहीं देश का प्रदान मंत्री जा सकता है कह सकता है बहिया मैं नौन बायोलोजिकल हूँ बाकी हिंदुस्तान बायोलोजिकल है, बाकी हिंदुस्तान बायोलोजिकली पैदा हुए, मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ, मैं डायरेक्ट भगवान से बात करता हूँ और इस चुनाव में भगवान ने नरे नमूदी को डायरेक्ट मेसिज दे दिया कि भाईया आपको लगता है कि आप भगवान से बात करते हो मगर भगवान आम जनता से बात करता है और भगवान आम जनता की राय को सुनकर काम करता है तो हमने नरेंद्र मोदी को साइकोलोजिकली उड़ा दिया है मैं आपको बता रहा हूं मैं पार्लमन में बैठता हूं उनके सामने पार्लमन में बैठता हूं पूरी कॉंफिटेंस गायब हो गई उनकी इंडिया घटबंदन खड़ा हो गया एक साथ मिलकर हम लड़े पूरी की पूरी confidence हिंदुस्तान के प्रदान मंतरी की गाइब हो गई है आप मुझे बतावाब देखो उन्होंने पहले कहा कि जाती जंगर्ना नहीं होगा हमने कहा जाती जंगर्ना होगा अब RSS के लोग कह रहे हैं भहिया जाती जंगर्ना बात है फिर उन्हों ने कहें, हम लैटरिल एंट्री से बाहर के लोगों को सरकार में लाना चाते हैं। ने कहूं इसे नहीं होगा। पार्लिमन में बात उठाई थोड़ा सा द्भाव ढाला, वीजेपी के लोगर कहते हैं नहीं लैटरल एंट्री नहीं होगी तो अब एक बात समझ लो अब नरेंद्र मोधी हिंदुस्तान की जंता से ड़ते हैं और अब बस थोड़ों सा समय बचा है नरेंद्र मोधी बीजेपी इनको हम सरकाय से हटा देगा मगर हम हम चाहते हैं कि देश में भाईचारा हो सबकी रिस्पेक्ट हो एक दूसरे के साथ इस्जत से बात हो जो कमजोर लोग है चाहे वो किसान है मजदूर है छोटा बिजनस चलने वाले लोग है उनको लगे कि इस देश में हमारी भागिदारी है बैंक के दर्वाजे हमारे ले खुले है कर्जा माफ हमारा भी होता है और सिर्फ देश दो तीन लोगों के लिए नहीं चलता है यह हम चाहते हैं और यही काम यही काम हम जमू कश्मीर में शुरू करेंगे और और कुछी समय में आप देख लेना यहाँ पर यह आप वकार जी यहाँ पर चुनकर जाएंगे आप जिताओं के इनको हमारी सरकार बनेगी और यह आपके लिए पूरे दिल से दम लगाकर आपके लिए काम करेंगे वकार जी यह आप मुझे एक वाइदा करो कि यहाँ पर आप मुझे एक दो दिन के लिए लाओगे और यहाँ के लोगों से मतलब अच्छी तरह जैसे ऐसे नहीं मगर अच्छी तरह मिलाओगे और और गूल के एरिया में मुझे वहाँ पर ले जाओगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतने प्यार से मेरा स्वाधत किया धन्यवाद नमस्कार जैन शुक्रिया शुक्रिया